नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। हरिद्वार कुंभ मेला इस बार साढ़े तीन महीने की बजाय सिर्फ 48 दिन का ही होगा। जी हां, राज्य सरकार एक जनवरी को नहीं बल्कि फरवरी अंत में मेले की अधिसूचना जारी करेगी। इस बार कोरोना के कारण आधिकारिक मेले की अवधि कम होगी। संतों के साथ सहमति के बाद सरकार ने मार्च अप्रैल में पड़ने वाले स्नान को ही मुख्य कुंभ स्नान मानते हुए नोटिफिकेशन की तैयारी की है। शहरी विकास विभाग ने मेला नोटिफिकेशन का प्रस्ताव सीएम के पास भेजा है। फरवरी अंत में कुंभ की विधिवत नोटिफिकेशन की उम्मीद है। उत्तराखंड में नए साल के आगमन को लेकर होटल और रिजॉर्ट सैलानियों के लिए सजने लगे हैं। कोरोना काल में ये व्यवसाय जहां लगभग चौपट रहा, अब रौनक बढ़ने की उम्मीद बनी हुई है। कोरोना काल में सिर्फ अक्टूबर माह में पर्यटकों का सैलाब मसूरी और आसपास के क्षेत्रों में नजर आया था। नए साल के आगमन को लेकर चौपटा से लेकर औली तक बुकिंग फुल हो चुकी है। वहीं पर्यटक नगरी मसूरी में सत्तर फीसदी तक होटलों में बुकिंग है। अलबत्ता गढ़वाल मंडल मुख्यालय पौड़ी और खिरसू में भी अभी सन्नाटा सा नजर आ रहा है। जीएसवीएन के ज्यादातर गेस्ट हाउस कोविड सेंटर होने से वहां बुकिंग नहीं की जा रही है। उत्तराखंड से बीते एक महीने के दौरान ब्रिटेन से दो सौ सत्ताईस लोग के पहुंचने से सरकार में हड़कंप मच गया है। केंद्र से सूची मिलने के बाद राज्य सरकार ने ऐसे लोगों की तलाश करना शुरू कर दिया है। साथ ही ब्रिटेन से लौटी काशीपुर की एक महिला के कोरोना संक्रमित निकलने से सरकार की चिंता और बढ़ गई है। ब्रिटेन में तेजी से फैलने वाले और पहले से ज्यादा घातक कोरोना का नया स्ट्रेन मिलने से दुनिया भर में दहशत है। इसे देखते हुए ब्रिटेन से आने वाली फ्लाइटों पर रोक लगा दी गई है। और वहीं उत्तराखंड के चंपावत में एक कार अनियंत्रित होकर करीब डेढ़ सौ मीटर गहरी खाई में जा समाई। हादसे में दो लोगों की मौत हो गई है। दो लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। घायलों को घायलों को हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है। आपको बता दें कि शनिवार शाम को एक स्विफ्ट कार अनियंत्रित होकर करीब डेढ़ सौ मीटर गहरी खाई में समा गई। हादसे की सूचना स्थानीय ग्रामीणों ने चंपावत कोतवाली पुलिस को दी। ऊधम सिंह नगर में किसानों के दिल्ली कूच के दौरान बाजपुर के दोहरा यूपी बॉर्डर पर हुए बवाल के मामले में पुलिस ने किसानों पर मुकदमा दर्ज किया है। पंद्रह सौ से अधिक किसानों पर बलवा सरकारी काम में बाधा पहुंचाने का आरोप लगाया गया है। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। शुक्रवार को बाजपुर में दिल्ली के लिए निकले किसानों को पुलिस ने दोहरा बॉर्डर पर ही बैरिकेडिंग लगाकर रोक दिया था। इससे लेकर जमकर हंगामा भी हुआ था। उत्तराखंड के रामपुर में स्थित जिम कॉर्बेट पार्क में सैलानी अब सात जोन में सैर कर सकेंगे। शनिवार को जिम कॉर्बेट पार्क के सातवें जोन का शुभारंभ हो गया है। वन मंत्री डॉक्टर हरक सिंह रावत ने गार्जिया जोन का उद्घाटन किया। कॉर्बेट पार्क के नए जोन गार्जिया का शनिवार को वन मंत्री ने पर्यटकों का जिप्सी को हरी झंडी दिखाकर शुभारंभ कर दिया है। इस मौके पर हरक ने कहा कि कॉर्बेट में नया जोन खुलने से लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा। ढिकुली स्थित कॉर्बेट पार्क के नए जोन गार्जिया में प्रवेश द्वार पर आयोजित कार्यक्रम में कॉर्बेट स्टाफ को संबोधित करते हुए वन मंत्री ने कहा कि कॉर्बेट पार्क से लाखों लोगों को रोजगार मिला है। नए जोन खुलने से और युवाओं को रोजगार के अवसर मिलेंगे।
और वहीं उत्तराखंड में अगले 24 घंटे में मौसम में बदलाव का पूर्वानुमान है। राज्य के 2500 मीटर से ऊंचे इलाके में बर्फबारी की चेतावनी जारी की है। इस कारण सड़क अवरुद्ध रहने की आशंका जताते हुए राज्य सरकार और संबंधित जिला प्रशासन को अलर्ट किया गया है। देहरादून स्थित मौसम विभाग केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह के अनुसार मौसम में बदलाव अट्ठाईस दिसंबर को देखने को मिलेगा। गढ़वाल क्षेत्र के अनेक स्थानों पर हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। कुमाऊं क्षेत्र में भी कहीं कहीं हल्की बारिश और बर्फबारी होने की संभावना है। उनतीस को उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, चमोली, पिथौरागढ़ जैसे सीमांत जनपदों में हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है, लेकिन उसके बाद मौसम ठीक हो जाएगा। निर्देशक विवेक अग्निहोत्री की द कश्मीर फाइल्स की शूटिंग को लेकर इन दिनों मशहूर अभिनेता अनुपम खेर मसूरी में हैं, लेकिन वीकेंड को लेकर मसूरी में वाहनों का लंबा जाम लगा। ऐसे में शूटिंग साइट तक पहुंचने में अनुपम खेर को काफी दिक्कत हो रही थी, इसलिए उन्होंने अपनी गाड़ी छोड़कर एक स्थानीय युवक से लिफ्ट मांगी और जाम के जाम से जलते हुए शूटिंग साइट तक पहुंचे हैं। इस दौरान अनुपम खेर ने स्थानीय युवक हिमांशु से बातचीत भी की। फिलहाल इस खास बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। ज्यादा खबरों के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहे। नमस्कार।